हेलो दोस्तों, welcome to the channel Investofy. तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे, एक कंपनी है Spencer's रिटेल लिमिटेड, उसके भी क्वार्टरली नंबर्स आ चुके हैं, तो इस वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम नंबर्स की बात कर लेते हैं। आप देख सकते हैं सारे नंबर रुपीज़ इन करोड़ दिए हुए हैं। कंपनी का नाम है Spencer's रिटेल लिमिटेड और ये कॉन्सोलिडेटेड डेटा है। हम बात करेंगे टोटल इनकम की, जो कि यहाँ पे मेंशन है। आप थोड़ा वीडियो की क्वालिटी हाई करके देखिएगा जिससे आपको एकदम क्लियर दिखेगा। तो चलिए हम बात कर लेते हैं टोटल इनकम की, जो कि revenue from operations plus other income दोनों का जब हम सम करेंगे तब आती है, और वो इस क्वार्टर की 616 करोड़ रही है, जो कि मार्च 2021 वाले क्वार्टर की है, क्वार्टर फोर की 616 करोड़। प्रीवियस क्वार्टर में रिवेन्यू इससे ज़्यादा था ओवरऑल इनकम, जो कि 686 करोड़ की थी। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे Q3 से Q4 में एक डेक्लाइन देखने को मिल रहा है हमें, जो कि एक सही बात नहीं है। अब हम बात करते हैं मार्च 2020 की, तब कंपनी का रिवेन्यू था छः सौ तिरपन करोड़ का। तो देखा जाए तो यहाँ पे तीनों जगह हमें डेक्लाइन देखने को मिल रहा है, Q3 से Q4 में और Q4 से Q4, दोनों ही जगह एक अच्छा खासा डेक्लाइन है। ओवरऑल बात करें तो हम देख सकते हैं छब्बीस सौ छिहत्तर करोड़ का दोस्तों ओवरऑल इनकम थी कंपनी की 2020 में, जो इस बार घट के चौबीस सौ इक्यासी करोड़ हो चुकी। तो हमें एक और डेक्लाइन देखने को मिल रहा है, जो कि ईयरली बेसिस पे भी कंपनी ने दर्ज किया है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। ओवरऑल कितने एक्सपेंसेस रहे कंपनी के, जो कि यहाँ पे मेंशन है। मैं थोड़ा और हाईलाइट कर देता हूँ जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। 650 करोड़ के एक्सपेंसेस रहे क्वार्टर फोर में, 716 करोड़ के एक्सपेंसेस थे दिसंबर क्वार्टर थ्री में, और 703 के एक्सपेंसेस थे मार्च 2020 में। तो देख सकते हैं एक्सपेंसेस तो एक तरीके से डिक्लाइन हुए हैं क्वार्टरली बेसिस पे, ईयरली बेसिस पे भी हुए हैं, क्योंकि 2807 करोड़ का एक्सपेंसेस था फाइनेंशियल ईयर 2020 में, जो घट के अब 2645 करोड़ हो गया है। तो एक्सपेंसेस में गिरावट आई है, उसकी एक ही वजह है क्योंकि कंपनी के ओवरऑल रिवेन्यूज़ और टोटल इनकम घट चुकी है, जिसकी वजह से इनके एक्सपेंसेस में भी एक डिक्लाइन देखने को मिल रहा है हमें। तो चलिए हम बात कर लेते हैं मेन चीज़ की, जो कि है प्रॉफिट, जो कि यहाँ मेंशन है टोटल करके आप देख सकते हैं। हम प्रॉफिट्स की बात कर लेते हैं। तो देखा जाए सारे नंबर्स ब्रैकेट्स में, इसका मतलब कंपनी ने इस बार भी लॉस दर्ज किया है। तो इस क्वार्टर में 34 करोड़ का लॉस हुआ है कंपनी को। हम राउंड फिगर्स में बात करेंगे ताकि आपको कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। तो इस क्वार्टर फोर में कंपनी को 34 करोड़ का लॉस हुआ, जो कि प्रीवियस क्वार्टर में 29 करोड़ का लॉस था और मार्च 2020 में 49 करोड़ का लॉस था। तो देख सकते हैं आप कंपनी को तीनों ही क्वार्टर में लॉस था। Q3 से Q4 में ज़्यादा लॉस हुआ, बट एक ईयरली बेसिस पे जो क्वार्टर होता है, क्वार्टर फोर से क्वार्टर फोर, वहाँ पे कंपनी ने लॉस दर्ज किया, बट पिछले मार्च से इस मार्च में कम लॉस दर्ज किया है। ओवरऑल बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 2020 में कंपनी को 130 करोड़ का लॉस था, जो इस बार कम, इस बार बढ़ गया है लॉस और एक सौ तिरसठ करोड़ का लॉस हो गया है। तो देख सकते हैं आप कंपनी की परफॉर्मेंस बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही मुझे तो, क्योंकि company quarterly basis plus yearly basis दोनों पे ही दोस्तों लॉस दर्ज करे जा रही है कंपनी।
अगर हम बात करें इसके ईपीएस की तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन है ईपीएस, जो कि फाइनेंशियल ईयर 2020 में माइनस सोलह का था और फाइनेंशियल ईयर 2021 में भी माइनस का अट्ठारह का है। क्वार्टरली बेसिस में भी माइनस का ही है। तो दोस्तों ओवरऑल एक व्यू की बात करी जाए, मेरे हिसाब से रिजल्ट्स अच्छे नहीं है। कंपनी ने क्यू फोर से क्यू फोर में भी एक डिक्लाइन दर्ज किया, बट वो भी लॉस किया है, बट मार्च से कम किया है, लेकिन हर जगह कंपनी ने ने लॉस ही शो की। अगर आप इसके एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं तो आप दोस्तों इसको एक बार एनालाइज करिए फिर से एक बार। आप देख सकते हैं कंपनी के रिवेन्यूज़ 2018 में 1100 करोड़ के थे, 19 में 2200 करोड़ के हुए, मार्च में 2600 करोड़ के हुए। यहाँ पे 2021 का डेटा अपडेटेड नहीं है अभी क्योंकि ये ईयरली वाइज है। तो देखिए अब हर साल कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है, बट एक चीज़ आप नोटिस करना, उसके बावजूद भी कंपनी के मार्जिन्स नहीं निकल रहे हैं। सत्रह में भी चौदह करोड़ का लॉस हुआ, देन बाईस सौ के रेवेन्यू थे तो दो करोड़ का मात्र प्रॉफिट हुआ, देन छब्बीस करोड़ के जब रेवेन्यू हुए तो एक सौ तीस करोड़ का दोस्तों लॉस हो गया कंपनी को। उसके बाद जो अभी के रिजल्ट आए मैंने आपको बताया 2021 में 2400 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया, उसके बाद एक सौ तिरसठ करोड़ का लॉस। तो अगर आप इसके एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं तो ऐसे शेयर से दोस्तों दूर रहें, क्योंकि कंपनी फाइनेंशियली बहुत वीक होती जा रही है। जैसा कि मैंने आपको बताया कंपनी की नेट इनकम में भी इजाफा नहीं हो रहा, रेवेन्यूज़ बढ़ रहे हैं, उसके बावजूद भी कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है। तो दोस्तों अगर इसकी आज की परफॉर्मेंस की बात करें हम तो देख सकते हैं आप तकरीबन चार लाख तिरपन हज़ार दस शेयर कंपनी के आज खरीदे जा चुके हैं, जो कि डीमैट में ट्रांसफ़र हो चुके हैं। परसेंटेज वाइज देखें तो पचपन परसेंट की डिलीवरीज उठाई गई हैं। तो दोस्तों हमारी ये वीडियो थी छोटी सी स्पेंसर्स रिटेल लिमिटेड के ऊपर। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और आप चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद एंड टेक केयर।